विदिशा जिले में पिछले दिनों हुई भारी बारिश से बाढ़ आ गई है। अनेक गाँव जलमग्न है या पानी से चारों ओर घिरे हुए हैं। बेतवा नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। इस कारण नदी का पानी विदिशा शहर की बस्ती में पहुँच गया है। सड़कों पर जाव चल रही है। विदिशा में होमगार्ड और एसडीआरएफ रेस्क्यू ऑपरेशन चलाकर नदी किनारे फंसे लोगों को सुरक्षित स्थान पर ले जा रही है। विदिशा शहर में बेतवा किनारे और निचली बस्तियों में बहुत बुरे हालात हैं। मकान पूरी तरह डूब चुके हैं। लोग किसी तरह ऊंचाई पर या छत पर खड़े होकर अपने को सुरक्षित रखे हुए हैं और बचाने की गुहार लगा रहे हैं। जैसे जैसे टीम को इनका पता चल रहा है, टीम के लोग इनको बचाकर सुरक्षित स्थान पर पहुँचा रहे हैं। आज सुबह से ही 15 से 20 गंभीर हालत में फंसे व्यक्तियों का रेस्क्यू किया जा चुका है।
रात तक हम करीब दो बजे तक घूमते रहे पूरे जहाँ भी लोग फंसे थे उन्हें निकाल रहे थे। एक महल घाट में पुजारी था फंसे हुए थे बहुत पानी उनके कमर के ऊपर तक आ गया था सीने तक उनको भी सुरक्षित आज हमारी टीम ने निकाल लिया है। ये रात से ही फंसे हुए थे लोग।
पूरा प्रशासन मुस्तैद है सभी जगह रेस्क्यू किया जा रहा है सभी को सफलतापूर्वक निकाला जाएगा।
मध्य प्रदेश के हमारे लोकप्रिय लाल नेता माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी निरंतर हर पंद्रह मिनट पर आधा घंटा पर प्रशासन से बात कर रहे हैं, जनप्रतिनिधियों से बात कर रहे हैं, विदिशा की चिंता कर रहे हैं पूरे जिले की और पूरा जायजा ले रहे हैं कि कहीं ऐसी स्थिति ना हो तो और आगे बाढ़ की स्थिति बन जाए। लेकिन रात में पानी ना गिरने से, सुबह भी अभी पानी ना गिरने से आशा है, ईश्वर की कृपा है कि बाढ़ का नियंत्रण निश्चित होगा। हमारे विदिशा नगर के जो लोग थे, निचली जो बस्तियाँ थीं, उन लोगों को प्रशासन के माध्यम से, जनप्रतिनिधियों के माध्यम से उनको ठहरने की उत्तम व्यवस्था की गई है, भोजन की व्यवस्था की गई है।